दोस्तों, आज की डेट में NFT games की कोई कमी नहीं है। बहुत सारे NFT games हैं जो ट्रिपल ए रेटेड गेम्स हैं, जो बड़े-बड़े गेमिंग स्टूडियोज़ बना रहे हैं, वो अब NFT games लेके आ रहे हैं, ब्लॉकचेन गेम्स लेके आ रहे हैं। प्ले टू अर्न अपॉर्चुनिटी एक बहुत ज़बरदस्त तरीके से अभी डेवलप हो रही है। तो आज जिस प्लेटफॉर्म के साथ मैं आपको इंट्रोड्यूस करवाऊंगा वो एक ऐसा ही प्लेटफॉर्म है जो इन ब्लॉकचेन गेम्स को बेसिकली एक फंडिंग प्लेटफॉर्म की तरह प्रोवाइड करता है, एक मार्केट प्लेस की तरह प्रोवाइड करता है। और अभी तक इस टाइप का कोई भी प्लेटफॉर्म मार्केट में नहीं है। और ख़ासकर जो आप अभी ये देख रहे हैं स्क्रीन पर ट्रेलर, ये उस प्लेटफॉर्म का एक अपकमिंग गेम है जो अंडर डेवलपमेंट है। तो प्लेटफॉर्म का नाम है GameStarter और इसी के बारे में हम आज बात करेंगे। बट स्टार्ट करने से पहले दोस्तों, हमेशा की तरह अगर आप चैनल पर नए हैं या फिर अभी तक आपने चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है, मेरे रेगुलरली वीडियोस देख रहे हैं, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए, क्योंकि यही मेरी इंडिकेशन है, मेरी मोटिवेशन है आप लोगों के लिए इंटरेस्टिंग और एंगेजिंग कंटेंट बनाने की। तो GameStarter जैसे आप देख सकते हैं अभी 19 घंटे बाद, जब तक आप वीडियो देखेंगे तब तक और भी कम टाइम रह जाएगा, बट अप्रॉक्सीमेटली 19 घंटे बाद यहाँ पे game token लिस्ट हो जाएगा गेट डॉट आई ओ पर और यूनिस्वैप पर। तो अभी ये trading के लिए एक्टिव नहीं है, हो सकता है जब आप वीडियो देखें तब तक ये एक्टिव हो जाए। तो GameStarter एक्चुअली में जैसे मैंने आपको बताया कि एक नया स्टैंडर्ड है for indie gaming funding. Indie gaming क्या है? जो बेसिकली ऐसे गेम्स जो किसी बड़े स्टूडियो के साथ नहीं डेवलप होते या फिर जिनके पास ज़्यादा फंडिंग नहीं होती और कुछ ही डेवलपर्स मिलके जो गेम्स बनाते हैं उनको Indie games कहा जाता है। तो उनके लिए अभी यहाँ पे एक फंडिंग प्लेटफॉर्म क्रिप्टो बेस्ड नहीं है। हालांकि किक स्टार्टर पर, इंडीगोगो पे वो फंड करवा सकते हैं, बट क्रिप्टो बेस्ड अभी तक कोई फंडिंग प्लेटफॉर्म ऐसा नहीं था। और GameStarter उसी निश को यहाँ पे कवर करने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि अभी जितने भी गेम्स डेवलप हो रहे हैं जो खासकर क्रिप्टो बेस्ड गेम्स हैं उनमें एन एफ टीज़ का बहुत बड़ा रोल है। तो GameStarter बेसिकली आपको एन एफ टीज़ के थ्रू यहाँ पे फंडिंग प्रोवाइड करता है गेम्स को, और साथ ही साथ यहाँ पे एक MARKETPLACE भी डेवलप करके देता है जहाँ पे कंज्यूमर्स, गेमर्स, यूज़र्स जो भी हैं वो एन एफ टीज़ फ्रीली यहाँ पे ट्रेड कर सकते हैं। तो अभी की मार्केट सिचुएशन देखते हुए जिस तरीके से यहाँ पे ब्लॉकचेन गेमिंग में बूम आ रहा है, उसके हिसाब से GameStarter जो है मेरे हिसाब से काफ़ी प्रॉमिसिंग प्लेटफॉर्म है और डेफिनेटली GameStarter को यहाँ पे फर्स्ट मूवर एडवांटेज मिलेगा। हो सकता है फ्यूचर में और भी ऐसे प्लेटफॉर्म्स आ जाएं, बट फिलहाल GameStarter के जितनी पार्टनरशिप्स हैं, जो गेम्स यहाँ पे आ रहे हैं, जो आपने ओरिजिनल गेम देखा ट्रेलर शुरुआत में वीडियो के, वो काफ़ी प्रॉमिसिंग लग रहा है। अब यहीं पे आप देख सकते हैं कि डायनॉक्स, फारलैंड, मार्स, होराइजन और सोबी फाइनेंस, ये काफ़ी सारे ऐसे गेम्स हैं जो मैं ऑलरेडी अपने पिछले वीडियोस में भी कवर कर चुका हूँ और वो काफ़ी अच्छे गेम्स हैं और उनको यहाँ पे GameStarter ने सपोर्ट किया है। तो उनके लोगोज आप यहाँ पे वेबसाइट पे देख सकते हैं। GameStarter lets indie games fund raise by selling digital game items as liquid NFTs.
तो यहाँ पे फंडिंग कैसे रेज हो रही है? यहाँ पे बेसिकली जो भी गेम डेवलपमेंट में है, जो भी गेम अपनी फंडिंग रेज करना चाहता है, उनके जो एन हैं वो GAMEStarter पे यहाँ पे सेल होते हैं और वहाँ से उनको फंडिंग मिलेगी। तो अभी तक जहाँ पे फंडिंग होती है किक स्टार्टर पे, इंडीगोगो पे, वहाँ पे क्या होता है कि आपको ट्रेडिशनल गेम जो है वहाँ पे बस आप फंड कर देते हैं, पेमेंट कर देते हैं और आपको हो सकता है कोई फिजिकल आइटम मिल जाए या आर्ट वर्क मिल जाए, बट आपको एक्चुअल ट्रू गेम में ओनरशिप नहीं मिलती। बट GAMEStarter वो चेंज कर रहा है क्योंकि अब आपको एन एफ टीज़ के ज़रिए ट्रू ओनरशिप मिल जाएगी जिस भी गेम में आप इंटरेस्टेड हैं, जिस भी गेम में आप उसको फंड करना चाहते हैं। तो इस पूरे प्लेटफॉर्म का जो फ्यूल है, जो टोकन, जो नेटिव टोकन चलेगा वो है गेम कॉइन, और वही लिस्ट हो रहा है कल गेट पे और यूनिस्वैप पर। टोकनॉमिक्स की थोड़ी देर में हम बात करेंगे, पहले देख लेते हैं कि और क्या-क्या यहाँ पे चीज़ें दिखाई हुई हैं उन्होंने वेबसाइट पर। तो यहाँ पे कुछ पॉइंट्स मेंशन किए हैं कि गेम कॉइन क्या है, bigger than token sales, non tokenized games are a billion dollar market, NFTs with a purpose, game items are a proven fit for NFT tech and have the most potential to become yield generating assets out of all NFT types. तो यहाँ से गेम आइटम्स जो हैं वो डेफिनेटली आपको रिटर्न्स भी जनरेट करके देते हैं। Hundred x better than equity crowdfunding, illiquid equity crowdfunding often delivers zero x returns. तो इक्विटी CROWDFUNDING में आपको कोई भी रिटर्न नहीं मिलता, बट यहाँ पे आपको रिटर्न के चांसेस भी बहुत ज़्यादा हैं। GAMEStarter ओरिजिनल्स बेसिकली क्या है, select games that are produced and accelerated by GameStarter fund and accelerator, जिसका एग्जांपल शुरुआत में था वीडियो के। यहाँ पे कंपैरिजन टेबल दी हुई है कि GAMEStarter equity CROWDFUNDING में और प्रोडक्ट CROWDFUNDING से अलग क्यों है और क्या यहाँ पे इसके एडवांटेजेस हो सकते हैं। सिमिलरली यहाँ पे लॉन्च पैड्स और किक स्टार्टर से गेम से कितना डिफरेंट है यहाँ पे, वो भी उसके यहाँ पे टेबल में कंपैरिजन दिया हुआ है। जो इंटरेस्टिंग चीज़ है यहाँ पे वो है फंडिंग मीडियम जो है वो गेम आइटम एन एफ टीज़ हैं रादर देन टोकन्स और प्रोडक्ट प्रीसेल। अब यहाँ पे कुछ प्लेटफॉर्म के फीचर्स एक्सप्लेन किए हैं कि आप जब प्लेटफॉर्म लॉन्च हो जाएगा, गेम्स जब आने लग जाएंगे तो आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, प्राइमरी मार्केट क्या है, be the first to access in game N F Ts. तो जिस भी गेम के एन एफ टीज़ हैं उनको आपको पहला एक्सेस यहाँ पे मिलेगा क्योंकि वो ऑलरेडी यहाँ पे ट्रेड हो रहे होंगे। पोर्टफोलियो मैनेजमेंट यानी कि आपकी पूरी कलेक्शन, आप जितने भी एन एफ टीज़ खरीदते हैं, बेचते हैं, जो भी आपने स्टोर किए हुए हैं वो सारा आप एक ही जगह मैनेज कर सकते हैं। तो आपको मल्टीपल गेम्स के डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट पे नहीं जाना पड़ेगा, सारे गेम्स की एक ही वेबसाइट पे आपको ये एन एफ टीज़ मिल जाएंगे अपनी कलेक्शन में। लिक्विड trading तो अभी आज की डेट में थोड़ी सी एन एफ टीज़ में प्रॉब्लम आती है कि उनकी इतनी लिक्विड मार्केट्स नहीं है, उतने बाय सेल आपको ऑर्डर बुक में उतनी डेप्थ नहीं मिलती, बट यहाँ पे ये लोग लिक्विड trading भी पॉसिबल करवाएंगे, यानी कि आप जब मर्जी चाहे यहाँ पे एन एफ टीज़ आके ख़रीद सकते हैं बेच सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हैं गेम कॉइन क्या है। तो गेम कॉइन जो है बेसिकली NFT marketplace का जो मेन कॉइन है वो है गेम कॉइन, और जितनी भी trading होगी वो गेम कॉइन में ही होगी। गेम कॉइन के यहाँ पे क्या बेनिफिट्स हैं, टोकन होल्डर्स अगर आप हैं तो आपको बेनिफिट मिलेगा फ्रॉम फ्री डिस्काउंट्स, या फिर डिपेंडिंग ऑन आप कितने टोकन्स होल्ड करेंगे उसमें आपको प्रीमियम एक्सेस भी मिल सकता है जिसके कुछ अलग फीचर्स होंगे। Buy, play, trade, collect, earn सब कुछ एक ही प्लेटफॉर्म पे है। कुछ बीच बीच में इन्होंने स्क्रीनशॉट्स भी दी हुई हैं कि कैसा प्लेटफॉर्म दिखेगा जैसे ये लॉन्च होगा। और फाइनली यहाँ पे आ जाते हैं इनके पार्टनर्स। तो पार्टनर्स भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हैं, DAO maker, A U twenty one capital, boxing ventures, तो काफ़ी बड़े नाम हैं इनके साथ ऑलरेडी यहाँ पे जुड़े हुए हैं। अब एक बार नज़र मार लेते हैं पहले यहाँ पे इनके वाइट पेपर पर, और यहाँ पे वाइट पेपर में बिजनेस मॉडल देखते हैं और गेम का इकोनॉमी देखते हैं। तो बिजनेस मॉडल इनका क्या है, कहाँ से रेवेन्यू जनरेट होगा। सेलिंग एन एफ टीज़ में दो परसेंट यहाँ पे कमीशन है। हर गेम कॉइन की जो ट्रांजैक्शन है उसमें पॉइंट टू परसेंट यहाँ पे कमीशन होगी। trading और एक्सचेंजिंग एन एफ टीज़ अगर आप करेंगे तो पॉइंट वन परसेंट है, और अगर आप फिएट करेंसी से परचेज करते हैं तो दो परसेंट वहाँ पे कमीशन है। तो ये जो है इनका रेवेन्यू जनरेटिंग मॉडल है जहाँ से बिजनेस ग्रो करेगा। ग्रोथ मॉडल इन्होंने यहाँ पे दिया हुआ है कि ग्रोथ मॉडल इनका क्या रहेगा वो आप यहाँ के पढ़ सकते हैं। अब चलते हैं यहाँ पे गेम कॉइन में क्या इकोनॉमी है, what is the game coin economy. अब ट्रांजैक्शंस अगर गेम कॉइन में होगी तो गेम कॉइन की जो वैल्यू है वो फ्लक्चुएट कर सकती है, ऊपर नीचे जा सकती है। बट यहाँ पे अगर आप अपना NFT सेल करना चाहते हैं तो वहाँ पे आप फिक्स्ड डॉलर प्राइस वहाँ पे सेट कर सकते हैं और अकॉर्डिंगली गेम कॉइन का क्या प्राइस चल रहा होगा उसके हिसाब से आपको उतने कॉइन्स मिल जाएंगे अगर आप बेचते हैं, नहीं तो आपको उतने देने पड़ेंगे अगर आप ख़रीदते हैं। तो जो NFT आपने पचास डॉलर पे सेट किया है बेचने का वो हमेशा पचास डॉलर का ही बिकेगा, but amount of game coin change हो जाएगा डिपेंडिंग ऑन गेम कॉइन की उस टाइम पे क्या वैल्यू चल रही है। यहाँ पे ट्रेडिशनल पेमेंट मेथड्स का भी यूज़ किया जाएगा, यानी कि आप पेपाल से, क्रेडिट कार्ड से भी खरीद सकते हैं और वहाँ पे दो परसेंट चार्जेस लगेंगे, कमीशन चार्जेस हैं जो मैंने आपको ऑलरेडी पिछले स्क्रीन पर दिखाए हैं। अब player earnings, as a player आप गेम कॉइन्स कैसे अर्न कर सकते हैं उसके कुछ यहाँ पे मेथड्स लिखे हुए हैं। आप रेफरल कर सकते हैं, आप बीटास में पार्टिसिपेट करेंगे तो आपको मिलेंगे गेम कॉइन्स, या फिर एडवर्टीजमेंट्स आप वॉच करेंगे तो मिलेंगे, trading पर मिलेंगे, रिवॉर्ड्स प्रोग्राम अलग से होगा। अगर आप बग भी रिपोर्ट करते हैं, रिव्यूज़ राइट करते हैं, या Twitter फेसबुक वगैरह पे शेयर करते हैं, या फिर कंटेस्ट में, तो इतने तरीके से आप गेम कॉइन्स जो हैं वो एक्चुअली में अर्न कर सकते हैं। और ये एक इंटरफेस की स्क्रीनशॉट दी हुई है कि आपके पोर्टफोलियो में वो कैसे दिखेगा, कि आपने जो जो काम किए हैं, जो टास्क किए हैं, उसके अगेंस्ट आपको कितने गेम कॉइन यहाँ पे अलॉट हुए हैं। अब फाइनली एक बार वीडियो के एंड में देख लेते हैं गेम कॉइन के टोकनॉमिक्स। तो गेम कॉइन के यहाँ पे क्या टोकनॉमिक्स हैं, तो 100 मिलियन कॉइन्स की यहाँ पे टोटल सप्लाई है।
सीड सेल में यहाँ पे 25 मिलियन टोकन सेल हुए थे at the price of 0.08 dollars, जो सप्लाई है यहाँ पे 25 परसेंट, और इन्होंने दो मिलियन डॉलर वहाँ पे रेज किए हैं। वहीं पे पब्लिक सेल में यहाँ पे 0.08 सेम प्राइस है, बट यहाँ पे सिर्फ 4.25 परसेंट ही सप्लाई का सेल हुआ है। बाकी यहाँ पे लिक्विडिटी है, इंसेंटिव्स है टीम के पास यहाँ पे पंद्रह परसेंट है, एडवाइजर्स के पास छः परसेंट है, डेवलपमेंट में सेवन पॉइंट फाइव परसेंट है। टोकन एलोकेशन यहाँ पे इन्होंने दिया हुआ है कितना है, और यहीं पे लिखा है वेस्टिंग पीरियड कि डिपेंडिंग ऑन कौन से टीयर में कॉइन्स एलोकेट हुए हैं उसके हिसाब से यहाँ पे वेस्टिंग पीरियड है। तो इनिशियली जो भी यहाँ पे सेल हुई है उसका ट्वेंटी परसेंट आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं अनलॉक का ऑन डे वन, यानी कि कल यूनिस्वैप पर। अब डेफिनेटली प्लेटफॉर्म पे मेरे हिसाब से काफ़ी ज़्यादा पोटेंशियल है, क्योंकि GAMESTARTER बिल्कुल एक नया कंसेप्ट लेके आ रहा है जो अभी तक कोई भी और प्रोजेक्ट के पास नहीं है। और NFT games तो आप देख ही रहे हैं कितनी ज़बरदस्त तरीके से बूम कर रहे हैं। डेफिनेटली और भी बड़े गेम्स अगर आ गए, इनके साथ जुड़ गए, तो गेम कॉइन की वैल्यू इक्वली उसी हिसाब से ग्रो भी कर सकती है। बट अल्टीमेटली जैसा मैं हमेशा कहता हूँ कि ये आपका डिसीजन है, आपको भी अपनी रिसर्च खुद करनी है, क्योंकि आपका पैसा है, लॉस हुआ तो भी आपका ही होगा, प्रॉफिट हुआ तो भी आपका ही होगा। तो दोस्तों ये था मेरा आज का वीडियो, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा। वीडियो को जरूर लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलता हूँ मैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ सेफ इन्वेस्टमेंट।